आज आप सभी के सामने मैं एक अपनी की हुई साधना से सम्मंदत कुछ अनभव आप सभी की साथ साजा करूँगा और जैसे की आपने देखा उसका नाम है करण पिसाचनी जैसे की आपको सभी को ग्यात है की करण पिसाचनी का अर्थ क्या होता है क्या साधना होती है क्यों होती है अधिकतर लोग करन पिसाचनी को बहुत भयावा, बहुत गंदी और बहुत ही मलिन परिशान करने वाले, बहुत और वरतमान बताने वाले, एक ऐसी शक्ती की रूप में जानते हैं जो आपको जीवन में ऐसी ऐसी शक्तियों का ऐसे इसे राज खोल देती है, जो समाने विक्त के बस की बात नहीं है, जैसे सभी को जिग्यासा होती है, मुझे भी अपने साधना काल में इस परकार की जिग्यासा हुआ करती थी, कि कड़ पिसाचनी मैं करूँगा, लेकिन क्योंकि मैं बाले काल सही बगवान भैरों की उपासना करता चला रहा था गातरी को, इन्दो कुछ रहुकाल ऐसा आया कि उसमें मेरा संबन्द कपालिकों, अगोरियों और ऐसे बाबाओं के साथ, ऐसे तांतरिकों के साथ मेरा संपरक हुआ जो मारण कर्म और भूत प्रेत जिन्द पिसाच ब्रहम राक्षास इन सबसे संबन्दित विद्याओं के महारत ही थ कुछ तांतरिक शेष विद्याओं के गयाता जो साथ इंडिया की तरफ के थे, कुछ नौर्द के थे, कुछ नेपाल के थे, उन सब के संद मेरा जो समय था उसमें मैंने बहुत कुछ सीखा, बहुत कुछ जाना और उसी में इस कर्ण पिसाचनी विद्याओं को करने का मेरे भीतर भाव आया कि इन लोगों के साथ रहे कि मैं इस प्रकार की साधना को भी जान सकता हूँ कि ये क्या है क्योंकि भूत और वर्टमान ये बताने में बहुत माहिर है भश्ष में ये कमजोर पड़ जाती है तो एक क्योंकि मैं बारलिकाल से ही बहुत सारी साधना कर चुगा था और साधना को करने के प्रभाव से बहुत सारी हिंद्रियां वैसे ही जागरत थी तो राटक मैंने सिंद्ध करा हुआ था उसके माध्यम से ही बहुत चीज़ें ग्यात हो जाती थी स्वता से ग्यात हो जाती थी ऐसा नहीं होता था कि मैं किसी शक्ति का प्रयोग कर रहा हूं तो मुझे क्यात हो रहा है अपने आप होता था कोई पूछता था उसका उत्तरस्वता से आ जाता था कोई कुछ अगर बोलने वाला है अपने मुख से टो मिझे पहली पतम जाता है, यह बोलना वाला है, तो उसके बोलने से पहली है, मैं बोल देता हूँ, तो अस्चर चिकित हो जाता था कि ऐसा किय से बोल दी आपने, तो जब मैं इन बाबाओं और सादूसुन्तों के संग में भटक रहा था, मेरी पृतन मुलाकात हुई गे, हरिदवार में एक बाबा से और उसके साथ मैंने तीन और तीन राते गुजारी उसने लिए घाट वे और वो कुछ नहीं करता था बस बलबलाता रहता और तभी को बार इतना जदा बलबलाता था कि समझ में नहीं आता था कि क्या बोल रहा है बहुत ध्यान से सुनना पड़ता था खिर मेरी उससे मित्रता हुई क्योंकि जैसे ही मैं उसके सामने कुछ लेके गया, कुछ भोजने त्यादी तो उसने सीधे दारू मंगी कि यह नहीं दारू भिलाओ तो मैं नहीं कहा कि आप रुक्या में लेके आता हूँ मैं जब तक लेके आया तब तक वहां से गया बहुच चुके थे पिर भी मैं वहां प्रतेक्षा रत रहा तो तिन घंटा बैठा रहा वहां पे मैं इसलिए वहां बैठ गया क्योंकि उन्होंने कुछ ऐसी बात बोल दी थी मेरे बारे में कि मुझे यह हुआ कि यह अब शिर्फ मुछने कुछ सद्धी और शक्ति का मालिक है तो तिन घंटा प्रतेक्षा करने के बाद वो बाबा आया उच्छा उसने कि लाए मैंने कहाल लाया हुआ करने चलो उनके साथ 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 नदी किनारे बहुत दूर तक जाके जहां एकदम शहरी आबादी सबी समाथ हो जाती है वहां पे जंगल का एरिया और नदी किनारा बैठे और उसने दर उठाई और उसके छीटे मारने शुरू करे अज्याद स्थान पे जब चीटे मारने शुरू करे अचानत से उसने मेरी तरफ देखा और बोला कि तु भायराव का पोजा रही है पीछे बैठ तो मुझे उसने काफ़ी पीशे भेज दिया काफ़ी पीशे चला गया मैं कि वो हलका से देखने लगे बस शाम के समय भी था कुछ वहाँ पर हल चल ऐसी हुई कि साया जैसी वहाँ पर तीन चार तरह की चाया हैं वहाँ पर दिखने लगी है और उसने वहाँ भुग दिया और उसके बार चीटे मारे कुछ उसके थेले में था वहाँ रखा और उसके वहाँ से वो करके चलाया और अपना दारू पीता हुगा मेरे पास आ गया तो उसने मुझसे ये कहा कि क्या चाहिए क्यों आयो तो मैंने क्योंकि उस समय मैं और उतों को चाहता ही नहीं था मेरे भीतर एक प्रश्ण तो उठ रहा था कि करण़ पर साचनी को कैसे करा जाए लेकिन वो इतना ज्यादा स्ट्रॉंग नहीं था कि मैं किसी से कह सकूँ तो मेरे अंदर से यही हाया कि मैं तो बाबा को उपा सकूँ बाबा से सम्मान देत मैं बटकता हूँ जर उदर तो वो खबरा सा गया उसके चहरे पर रचानक से एंदम भाय की लहर तोड़ गी और कांपते विए उसने मुझे से कहा कांपते विए होटों से मुझे से कहा कि वो तो बहुत कतर नाक्ष्ण होगी है ना उसके वारे में कुछ नहीं बता सकता हूँ उसके साथ उसने ये भी बुला कि वो आपके साथ 24 गंटे रहते हैं आपको क्या वश्यक्ता है इस प्रकारजे उसने और भी बहुत सारे कुछ बाते बताई मेरे बारे में जिससे मुझे ये भान हो गया कि ये करणपिसाजनी से संबंदित सिद्ध है फिर दीरे दीरे दीर मुझे करणपिसाजनी से संबंदित बहुत सारे रहसे खोले क्यों ये करणपिसाजनी कान में आके बताती है कैसे बता लेती है भूत का और वरतमान का उसको क्या भोग चाहिए होता है क्यों भोग चाहिए होता है इस परकारज से अनगिनत चीजे इस बाबा ने मुझे बत मैं आता हूँ जब मैं अपने उन गुरुत के साथ। स अंदर मैं आया हुआ था जिसमें हर प्रकार की जो नीचे योने की साधना हैं भूर परित चिन्य से लेके और बिज़तनी साधना होते उन्हीं साधनाओं की मद्ध में मुझे कुछ यक्षिडी की साधना करने का अफसर मिला अले लगते है कि और कुछ मौका मिल रहा था मुझे प्रेद की साधनाओं का मेरे साथ इतने भी और भी शिश्यगण थे वो उनको भाय रहता था बहुत सारी चीज़ों का लेकिन बाली काल से मुझे पता नहीं था कि भाय क्या होता है और कहीं भी कभी भी मैं किसी परकार की साधनाओं को करने के लिए बुड़ा उत्साहित रहता था तो हमारी गुरुदेव ने कहा कि मेरे नाम उस समय महा कल नात अगर था तो मेरे गुरुदेव ने कहा कि महा कल तुम करने पिसाच नहीं करोगे तो मेरे जिग्यास को देखते उन्होंने बुला था तो मैंने हामी भरी, उल्णे मुझे एक मंतर दिया और उसके कुछ रहस के बताएं मैंने उसको एक इस्थान अपने गोलडेश से कहा इस सिन्दे कि नारे करूँगा तो उल्णे मुझे उस इस्थान का वूरा बताया कि वहाँ पे कौन कौन सी शक्तिया हैं तो मैं कैसे कैसे समल के रहना है, कैसे कैसे अपना घेरा लगा के रखना है, कब कौन से मंतर का उचाराण करना है अगर कोई शक्ति आ जाए, इस प्रक्राण से मैं वहां एक तालिस दिन की साधना के लिए चाला गया, उनकी द्रश्टी थी मेरे पर, तो जब मैं वहां पर्थम में रातरी लगबग साड़े नौन, दस बज़रा होगा, जब महां पर था, तो चारों तरव एक अजीब सा, अजीब सा सन्नाटा था, मैं अक्सर पालो, नदी किनारे, जर्णों, इन जगों पर मैंने भहत राते बिताई हैं अकेले, और रात ही नह किनारे, प्रेण के पास, परवत के पास, जानने के चाथी जोजिग्या सा थी, उसी कारण वर्ष, उस रातरी वो सन्नाटा बड़ा अजीब सा लगा मुझे, जाना पैचाना नहीं लगा, प्राकर्देख नहीं लगा, फिर भी मैं गुलो द्वारा बताई ही विधी को मैंन करना शुरू करा, और विधी को करने के प्रशाद जैसे ही मैंने उनके बताय है मंत्र का जानल करना शुरू करा, मिझे एक अजीब सा शाय जैसा, एक अजीब सा धुवा जैसा, दूर से उठता हुआ देखने लगा, और दूर से जब उठा तो वो कभी पास आ जाए, कभी चोटा बच्चा हो जाए, कभी बड़ा आदमी हो जाए, कभी स्तरी हो जाए, कभी पुझलग हो जाए, कभी बुढ़ी हास्तरी हो जाए, तो कभी जवान स्तरी हो जाए, तो अले कई गरूपों में में आगे, पीछे, उपर, नीचे, दाएं, बाएं, दूर, पास, ऐसे ब पात और ज्यादा बढ़ने लगा। मैं नदी के नारे था, नदी का जल भी इतना बढ़ गया कि मेरे घुटने से उपर पानी आने लगा। और मैं देख रहा हूँ कि मेरे को उठना चाहिए यहां से, वो सकता है पानी का इसतर इतना अधा बढ़ गया कि मुझे उठना पड़ जाए, लेकिन अवरूर का आदेश था, इसका पालन करना बहुत जरूरी था कि अगर एक बार बैठ गया है, तो फिर जितनी माला बोली है यह उतनी माला करके ही उठना है, यह मेरा हमिर्शा का संकल पराओ, चाहिए जो हो जाए उस समय मा आसन छोड़ता नहीं था, आज भी वह इस देती है, अगर किसी कारेर को कर लिया, उठा लिया, बीच मैं ही छोड़ना, मेरी इसी ओधन्टता को देखते हुए, मेरी इसी मैं जैसे जैसे जाब बढ़ता चला गया, उत पात और जदा बढ़ता चला गया, प्रतम रातरी यही हुआ, दो-ती रातरी कुछ समान ने सी घटना है हुए, जो बहुत समान ने सी हैं, तीसरी रातरी को, जब मैं जाब पर जा रहा था, तो जाब पर जाने से पहले ही, मुझे रोका गया किसी के द्वारा, और पीछे से हवाज या रही थी, कि मत जाओ, मत जाओ, खत्रा है, यह मुझे समझ भी नहीं आया, यह सक्यों हुए, लेकिन क्योंकि आदेश था, तो मैं जाना तो बहुत जरूरी था, चाहे जो भी हो जाए, जो मैं वहाँ पहुँचा, तो जंगल का स्थान था ही, नदी किनारत था ही, रातरी का सुन था ही, जंगली जानोरों का आना बड़े समान ने सीखटना थे, तो जो मैं वहाँ पहुचा था, बड़ा शान थे था, जो पत्म तिनकी बेचैनी थी, उस जंगल के आसपास, उस रातरी की, वो इस रातरी नहीं थी, इस रातरी बड़ा शान था था, मैं अपने निश्चित स्थान पे जाके बैठा, और दूसरी तरफ मुझे आँखें चमकते भी दिखाए दी, जब मैंने आँखें चमकते भी देखी, तो मैंने देखा कि वो जान बुर हैं, या कोई इनसान है, या कोई ऐसी अलग शक्ती है, नहीं समझ गाया, अधिरा था बार से ऐसा लगा कि जो पानी पी रहा है नीचे, जिसकी आँख की छाया भी पानी पर पढ़ रही है, वो दीरे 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 मेरी तरह पढ़ रही है, मैं राउंग्टे खड़े हुने लेगे रोमांच के कारण, कि ऐसा क्यों हो रहा है, यह क्या है, यह कौन सी शक्ती है, अचानक से वो दुनों आँखें मेरे सामने ही थी, मेरा जाप लगातार चलता रहा, और जब तक उस रात्रे को दो बज़े तक मैंने अपना जाप पूर्ड नहीं करा, तब तक वो आँखें मेरे सामने ऐसे ही मुझग होती रही, वो सिर्फ आँखें थी और कुछ नहीं थ और वो बार बार मुझे देख रही थी, अब अलग देख रही थी, दो बज़े, समा दो बज़े मेरा जाप पूर्ड हुआ, मने धन्यवाद दिया, और वहाँ से चल दिया, अब वो आँखें 24 घंटे मेरे साथ रहने लगी, चाहे देन हो, चाहे रात हो, 24 घंटे मेरे साथ क्यों मुझे देखते रहें, गुरुदेव से मैंने पूछा, लेकिन गुरुदेव को हमेशा यही आदेश था कि साधना पूरण करू पहले, बीच में इस बरकार की प्रेशन मत करो, क्योंकि मैं हूँ मैं देख रहा हूँ, तो मैं आवर्शक्ता नहीं है, तो मैंने उनकी मेरे कानों में कुछ आवाजे आना शुरू हो जाते थी, जैसे कोई गिटार सबजा रहा है, या कोई बहुत तीज, अजीब अजीब सी आवाजे निकाल रहा है, लेकिन मुझे सौन या नहीं आता था कि क्या आवाजे हैं, क्योंकि वो इस प्रत्वी की भाशा से सम्नादि लगता ही नहीं था, वो क्या चीज़ है, क्योंकि कभी सुनी नहीं बैसा आवाज, कुछ दिन हो गए दस ग्यारा दिन, बीटने के बाद, त्स ग्यारा दिन में बहत सरे अंभाव हुए, दस ग्यारा दिन कि बाद अचानक सी एक दिन, रातिरी को, शायद 12 क्या आस-पास हो रूप से मांसिक रूप से अश्रांति होगी, किन्तु मैं ध्यान साधना हूँ बहुत रहा हूँ तो मैं हर चीज को देखता हुआ चलता हूँ तो बहुत ज़्यदा असर होता रही है, और गुरु वादेश रहता है, तब कोई फरक भी रही होता है, दस्वां 11 दिन था 12 बजे का समय था रहा तरीका, हर तरफ पानी की कलकल, मैड़क की आवाज, जिंकुर की आवाज, अजीब जीब पक्षों की आवाजें, और अचानक से वो जो कानों में कभी कबार आवाजे आती थी मुझे, वो अचानक से मुझे साफ सपश्ट सुनाई द आओ, और धीरे-धीरे मेरे से वो आवाजें बात करने लगी हूँ, जैसे ही मेरे से वो आवाजें बात करने लगी, मेरा एक-एक रोंगटा खलो हने लगा, रोमान फिर से, यह क्या हो रहा है, यह हमें इसी के लिए बैठा था, यह तो इस जीजें आ रही हैं, और जब लगी उस आवाजों में एक अलिक मधुरता थी एक अजीव सा नशास थी जैसे कोई आपको अगत प्रेम से समझाना चाह रहा हूँ और उन आवाजों में कोई लय ताल नहीं था कि किसी एक टॉपिक पे किसी एक सब्जेक्ट पे कोई बात कर रहा हूँ पस ली बताय जा रहा हम कलमी आए थे परसुदी आए थे इतनी देन से आ रहा हूँ वहां पे एक सादू बैठा रहता है यह पहाळ पर कब तूटके गरेगा ये पहाड़ कब से यहां खड़ा हुआ है वो पिड़ कब से कहां खड़ा हुआ है ये पिड़ क्या सोच रहा है पीछे कौन-कौन से भूत परेत है इस बरगारगी अलग-अलग चीज़े आवाजों में आने लगी और कान में साफ सुना ही देख ले लेकिन कोई दिख नहीं रहता हूँ उन आखों क्या लगा हूँ मेरी कोड़ डिमांड नहीं रहती थी साधना में पहले भी और बाद में भी और अपने साधकों को मैं कहता हूँ साधना में डिमांड मत रखो वह और आशोई कार करते चल जाओ अचानक से उन आखों ने हलका हलका रूप लेना शुड़ू करा, जैसे चहरा हलका हलका बन रहा हो, नहीं आखों में ही, और जो होट थे, वो बुद्ध बनाते हुए देखे, और उस आवाज से तानमेल खाते हुए देखे, जो मेरे कानों में पड़ रही थी, ये दस्वे द की, और ये धीरे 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 ये च्छवी साफ होने लगी, राकट होने लगा उस चीज का, उड़ जाका, बीसवा एक्किसवा दिन था, उस शक्ती ने, उस पिसाचनी ने, उस देवी ने उपना पूर्ड रूप लेना शुरू कर दिया, और बहुत सुंदर, बहुत देखता हूँ, लोगों के अंभव, उसमें इसको बड़ा डराबना और भायावाय दिखा दिया है, मुझे जो पैस चुछा, वो बड़ा मनोभारी था, बड़ा हर्दय को श्पर्श करने वाला था, कोई भायावय नहीं था, इसका कारण ये भी हो सकता है, कि जो भायानक स कुरूर है, वो महा काल भायर होगा, तो मैं उपासक हूँ, तो उसके समख्ष कौन कुरूर आएगा, ये भी एक कारण नहीं होता है, जिसको मैंने बाद में इनलाइस किया, बीसवान लगभग जिन रहा होगा, तो अपने पूर्ण आकरती में और भाव संदर, बहुत सुगंधित, रूप में नेरे सामने परकट होके, और 24 घंटे उनने बोलना शुरू कर दिया, 24 घंटे उनके होट बंद ही नहीं होता थे, और हर चीज के बारे में, मेरे गुरू के बारे में, मेरे गुरू भाईों के बारे में, पुर्वजों के बारे में, कोई एक रास्ते से आ भी रहा है, जा भी रहा है, वो भी, इसमें एक चीज जो मिस होती थी वो ये मिस होती थी कि मैं उसके साथ कम्मुनिकेट नहीं करता था यानि कि वो बोलती चली जा रही है और मैं उसके साथ कम्मुनिकेट नहीं करता था इससे वो मुझे रुष्ट भी दिखाई दी कई बार कि जब बोल रही है तो मैं उसके साथ पार्टिस्पेट की नहीं कर रहा हूँ उसको जैसे जैसे मैं साधना को आगे बढ़ाता चला गया बहुत अलग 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 होते चले के इस करण पे साचनी के अलग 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 रहत से निकल की आए वो उसके कौन-कौन से सहचनी है साथ में कौन-कौन सी शक्तियां उसके साथ चलती है वो ऐसी कौन सी शक्ति है जो उसको आपके साथ आपके गंड़े के साथ जोड़ देती है उस साचनी ने मुझे बहुत सारे संकेत दिये बहुत सारी विधियों के बारे में बताया बहुत सारी क्रियाओं के बारे में बताया करण पिसाचनी का करण से क्यों संबंध है यह भी जानकरी दी जो बाद में जब मैं ध्यान के एकांतम प्रयोग करता था उसमें मुझे वहां प्रकट हुआ कि ध्यान में भी का जागरन होता है जो लगबग कर्ण पिसाचनी की तरह ही है तंदर के मात्यम से किसी भी शक्ति का जब हम आवाहन करते हैं या हम कर्ण पिसाचनी की बात करते हैं तो कर्ण पिसाचनी का एक हम उड़ता एक रूप मन में लेके चलते हैं वही मानसिक रंगों को पकड़के हमा ऑऔर इस सामने वो शक्तियां अंद्रश्य होजाती है तो शुरुग आत में जैसे वो किटार बज़ा रहा हो वैट बड़ा, बेड़का साफ किटार बज़ा रहा हो वो चाइनीज आपके सामने बहुत तजी से बात कर रहा हो जैपनीज बात कर रहा हो किसी दूसरी भाषग म में आनाश्र बरती ही, दीरे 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 पुछ लोगों को डरावने अंगा होते हैं, उसे लोग डर के साधना ही छोड़ते हैं, जो साधना छोड़ते हैं, उनकी साधना खंड़त हो जाती है, जो गुरु आदेश का पालन करते हुए नहीं चीज़ते साधना में, उनक कुल मौन परी साधना वागे बढ़ाता रहा हूं पीस दिन लगबख हो गए थे उस योगती ने मेरे सामने नरत्य करना नरत्य करना अजीब वजीब तरह की हारकते करना मेरे साथ खेलना रमण करने के लिए परिर्द करवाना और लगातार बोलते रहना और मुझे यहाँ परिर्द करना कि मैं उसके साथ कम्मूनिकेट करूँ जैसे आप किसी से बात करते हैं सामने आपके बैठके और अगर आप कोई भी बात का जवाब ना दे अगला विक्टिक कितनी तेरी बात करेगा उसी प्रिकार से अगर आप उसके साथ लिंक हो जाते हैं, अगर मैं उसके साथ लिंक हो जाता है, तो शायद मैं उससे कभी पीछा चुलूबाना पाता है, फिर मैंने उसको दिखाने के लिए जागरुता रखी, जागरुता रखी कि मैं उसको दिखाने के लिए लगातार उस और जैसे जैसे मैं हाँ हाँ बूलता जाओ और वैसे वैसे उसकी स्पीड बढ़ती चाहिए बताने की और बस वो बोलती जा और मैं सरहिलाता रहूँ मेरी यही दशा हो गए थे कोई रोड पे जा रहा है रोड पे असन के लोग जाते हैं हर वैक्ती के बारे में नाम नान है उसके घर में क्या है उसके बच्चे क्या कर रहे है जिससे मुझे कोई मतलब भी नहीं है उसके बारे में भी बताना चुरू कर देती थी उसको खा जाओ, उसको मार दो इसकी यह सिद्धी मिल जाएगी ऐसा कर दो तो यह सिद्धी मिल जाएगी ऐसा कर दो कि तो वाला पावर मिल जाएगी इस तरह कि आने के नहीं चीजें अब बकरे की पली दे दो, अब मरगे की पली दे दो अब धरू पीलो, ऐसा कर लो, अब ऐसा कर लो, और ज्यादा मन को बहुत नीच बनाना शुरू कर दिया, उसने, मन की नीचे की हरकते हैं यहां देखतर, उसने और ज्यादा नीचे करना शुरू कर दिया, क्योंकि मुझे साधना पूरी करने थी, तो मैं बीच में फिरोध नह दी रहे, दी रहे, दी रहे, एक समय ऐसा आया, ऐसा लगा कि चालिज दिन तूना होने वाले हैं, और मैं ऐसे ऐसे पागल जैसा हो गया था, क्योंकि वहाँ पे मदरा का भोग, वहाँ पे ताम से घर प्रिकार का भोग, देना और स्वयम लेना, शुरू हो चुक था, रमण के लिए भी बहुत ज़दा प्रेणा होते लिए, लेकिन घर उनात के ऐसी करपा रहे कि उस एंगल से नहीं तूटा, लेकिन उसने बताना शुरू कर दिया हर चीज के बारे में, गुरू के बारे में, मेरे कान बारने लगी, कि गुरू ऐसा है, गुरू ऐसा है, स्थिति बनने लगी, यह तो सब पता है, अब तो सब पता ही चिल जाएगा, आप क्या दिक्कत है, अब सब की राज कोल दिये, ऐसी स्थिति को भी मैंने बड़ी ज्यागरूपता से, ध्यानी सादख होने के कारण, खुद ज्यागरूपता से देखते पे चला, इसी वी ची जुका था, नौबे उन हेंटे हों मेरे साथ, कुछ दूरी बनाय हुए चला करती थी, लगातार मेरे काम में बहुतती रहती थी, नीन मेरे को आनी बंद हो गई थी, और हर व्यक्ति के बारे में, न कारत्मत्ता महोट जयता, क्योंकि अगर किसी के बारे हर व्यक्ति, लाला जमो, लूब, अपनी स्वार्थता, इन सुक के बारे में ही केंद्रित होके चलता है, तो जब किसी के बारे में बताये वो, और उसके बारे में बता चले, तो अंदर से आए घ्याटा विससा बाती नहीं करने हैं, यह ऐसा ही है, यह संसार ऐसा ही है, संसार तो स्वार्थ कोई चलता है, हर कोई स्वार्थ ही है, और वो ग्यान की बाते आनम बंद हो चुकी थी, सिर्फ और सिर्फ उसकी वाणी मेरे कानों में लगातार पड़ते रहते थे, 40 दि मांगें कि यह भी हामें भढ़ती, गुरू आदेश था कि जब तक साधना पूर ना हो जाए, कुछ भी डिमांड नत करना, जिब तब अपनी साधना करते रहना, कोई वचन बंते ना, देरे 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 जब आखरी दिन आया, आखरी दिन में, मैं नदी के नारे बै गया, मेरे गले तक आ गया, और पानी की तो लहरे थी, ऐसी थी कि अब मैं बह जाओंगा, एक और लहराती ओर मैं बह जा, ना तीवर, तो मैंने भी ये ठान रखा था कि अगर मैं बह गया तो बह ही जाओंगा, उठूँगा नहीं अपनी मरजी से, साधना करते, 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 एक घंटा हो गया। जेर घंटा हो गया। पूरा महाल बहां के बदल गया। बहुत खतरनाकst आवाजे आना लगी। बहुत ज्याद हाँ, खूप सारे लोगों की चीखने-चिल्लाने की आवा जयने लगीं, जैसे कोई मर गया हो, बद्बू आने लगी बहुत बयानकां, जैसे कोई मुर्ता सड़ रहा हा हो, जन्मों से सड़ रहा हो, छेचे महिने से सड़ रहा हो, और अशों के ढेर लगे हो, रूब इयानत बदवू और वो जो रूप मेरे सामने बड़ा रूप वान ओके चलता था वो उसमें जो गंदी गंदी गैस बदवू आने लेगी invit गंदी गंदी आप महां बैठी नहीं सब्दें, इतनी गंदी बदवू और वो जो रूप वान जो चहरा था, जो अंग थे, सब मैसेज जैसे मास की लोथले लिम गिर रहे हैं, तपक रहे हैं, तंदा खोन टपक रहा हैं, दाथ इतने पयाबाग, कि जैसे सुया, असम के सुया लगा रखी हो दातों में, बड़ी बड़े काटे से ही के, खुन टपक रहाज, हाथ में उसके ठेल सारे मरेवे बच्चों की लाहे, जिनको वो नोच अनोच के खा रहे हैं, और उसका भाव ऐसे की अब वो मुझे खा जाएगी, अब वो मुझे फुला पुरा निकल जाएगी जैसे वो बच्चों को खा रही है, दीरे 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 जब वो मेरे पास आने लगी, अब गुरुदेव की बताये हुए कुछ मंत्रों का मैंने उचारण करा, तो वहीं रुपें, वहीं खड़े होके उसने मेरे दिबात दना शुरू करा, यह बात बिलकुल ही भिन्न थी, जो आज तक वो करती रही, बिलकुल भिन्न थी, और इतनी तेज चिल्लाने लगी, ज इसे कोई पागल स्तरी हो गई हूँ, तिने देज चीफ न लगी, कोई भी सामान में सादक हो, वहाँ पे पागल होके मर जाए, उसने मेरे से चिल्लाते हुए स्वर में गर्जना करी, बहु कहा है मेरा, मेरा बहु कहा है, बहुत देज इसे चिल्लाया, क्योंकि अन्तिन टि मुझे इसका भाण ही नहीं था, यह ऐसा भी कुछ है, मेरे पास जो भी सामान भोग के वस्तित ही मैंने उसके सामने इसे उठा के फैंकी, उस तक वो पहुँचने से पहले ही उसके आसपास जो भूत परित थे, वहनुने चैट कर ली, फिर वो चिल्लाया, मेरा बहु कहा है मुझे नहीं समझना आया, मैं क्या उतर दिता, यूखि मैं अपना जाप कर रहा था, और में गुरोधेयन में बोला था, अपना जाप मत छोड़ना, मैं जाप करता रहा, उसकी तरफ देखता रहा, वो चिल्लाती रही, हो तेज चिल्लाती रही, और मारने के लिए आतुर ह हो गई और बदमों से वहां बैठना मस्विद हो गया इतनी ज्यादा चीख उकारे महां होने लगी कि मुझे ऐसा लगा कि पूरा का पूरा आसपास का गाउं का एरिया मारने के लिए मुझे चला आजा है फिर भी मैं शाल अपना जाब करता रहां बढ़ाता रहां कुछ आखरी की मालाएं बची थी उसे समय उस महाल में एतनी ज्यादा अगुरता हो गई कितना ज्यादा महाल खराब हो गया कोई भी समाने सादक हो कोई लग जाएगा कि आज उसके मुझे त्मिश्चित है मुझे भी यह आभास हुआ कि आज कुछ बहुत गलत हो सकता है अचानक से जब आखरी एक माला बच रही थी और वो वहाँ पे मुझे खाने के लिए मुझे मालने के लिए आतुर थी कि अब वो आएगी और वरी गर्दन उड़ा देगी अपने तीखे पैने नाखून और रातों से अभी सहसा मेरे हाथ पे किसी नहीं जैसे बहुत तेज से खनोच मारी हो नाखून से बहुत तेज खनोच कोई इसमें से खून टपकने लगा और जब वसम से खून पकने लगा तो धेर सारे वहाँ पे छोटे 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 घोध प्रेत बच्चे कीड़े वो मेरे हाथ पे चिपक गए और ये साख्षात हो रहा था मैं देख रहा था ऐसा नहीं कि मुझे ब्रहम हो फिर मेरे दूसरे हाथ पे ऐसे बहुत तीज़े से नाखून से खरोश मारी गई और खून टप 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 और दोनों टरफ से मेरे हाथों को जैसे कीड़े खा रहा हो उस तरह के भोत प्रेत अधी बिजीब तरह के लंबी लंबी जीब बाले मेरे हाथ पे दोनों खून टूस रहे और मैं पूरा हिल रहा कि मैं जिसरा मेरा जिसरा हाथ ही तोड़ के लिए जाएंगे मेरा वहाँ जाब करना मुश्पिल हो गया जैसे ही मेरी माला का आखरी दाना हुआ अचानक से आकाश में मेरे गुरुदेव का मुझे जहरा साफ पश्ट दिखा दिया और उन्होंने सिर्फ एक ही वचन बोला जासिद्ध हो गई बस उनका ये वचन सुनते ही ये वचन मेरे कान में पढ़ते ही जासिद्ध हो गई वो जो मेरे हाद से खून निकल ला था जो मेरे को नोच की खा रहे थे सामने जो बद्वू आ रही थी वो सब शान्त हो गई और करन पिसाचनी ने अपना असली रूप मेरे सामने प्रकट करा और इसने जो मेरे से भोग मांग रहे थे उसकी भी डिमांड नहीं करी मैंने चाप छोड़के उनको परणाम जरा और उनसे उनकी रहस से जाने उस सरातरी उन्होंने मुझे वो सभी रहस से प्रकट करे उस लोग से संबंदित वहाद गुप्त और गोड हैं और बिल्कुल मित्रवत रूप से उन्होंने वचन के लिए बात करें मेरे कानों में मेरे गुर्देव की साफ असपस्ट धुनी आ रही थे कि कैसे कैसे वचन लेना है उन्होंने मुझे वचन लेने का तरीका बताये था जो बहुत ही गुप्त है जो गुरु शिष्य मारिंग पही चलता है और बहुत परीक्षण के बात मिलता है उस गुप्त विधी से मैंने उनके साथ वचन बंदिता करी रिवने पिसाचनी के साथ और उसके बात से उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से मेरे साथ वेवहर करना शिल करा जैसे कोई देवी हो जो अश्यांत रूप में हो लेकिन जाहे कोई भी हो है तो पिसाचनी स्तर की ही तो उसकी जो हरकते हैं उसकी जो डिमांड उसकी जो एनरजी वो साधक को आगे नहीं बढ़ने देना चाहती है जैसे साधक जिसे स्तर पे है उसकी औरा में है उसकी उर्दा क्षेत्र में है उसी में ही रहे उसमें उसी को आनंद है इन सब चीजों का जब मैं प्रयोग करते करते गुरु सानलते में और भी साधनाओ को करते करते कर्ण पिसाचने की साहिता से लोगों को बताने लगा, बहुत सारी सीची बताने लगा साधना में अटकावसा आया, यह मैंने देखा, कि जो गती मेरी पूर में थी, वो अब मेरी नहीं है क्योंकि साधक की गती तब होती है, जब वो एहंकार रहे दोना शुरू होता है हर चीज का उत्तर मिल जा रहा, तो आपकी जो प्यास थी हो दब गई भीतर, तो यह बहुत सारी चीजें जब मेरी प्यास को दबाने लगी, मेरी यात्रा को दबाने लगी, क्योंकि मेरी प्यास वरम की थी, इन छुदर शक्तियों की कभी नहीं रहे, इन को जिग्यासा और जा जाकर रूखता, वश्ट मेने सिंदः करा, यह इसका अर्थिया है, इसका अर्थिया है, वो ऐसा बोल रहा है, मेरे बारे मैं ऐसा बोल रहा है, तो यह सारी चीछी जो मैं ऐसे होने लगी, तो साधना तो अटकी गए थे, मांसिक रूप से भी आप पागल हो जाते हैं, जब आपको 24 गंटे, सोते टाइम भी अगर अगर कोई बतारता रहेगा, अब कहां सारी चीछी चांती से, तो मांसिक अशांती भी बहुत ज़्यादा होने लगी, साधना भी रुख गई, प्यास भी पीछे थी, लेकिन वो भी हलसाल का धक्का मारती रही, कि मैं तो बुझी दी पाई हो है, वो तो परम से ही बुझेगी, महा ग्यान जब भूटेगा बुझेगी, मेरी गुर्दिव ने मेरी प्राथना सुईकार करी, और उन्होंने फिर इससे मुक्ति कर आस्ता भी बताया, क्योंकि सामान ने करिया नहीं है, किसी शक्ति को अगर वचन बंद कर दिया जाए, तो आप कैसे तोड़ेंगे, उसके लिए भी कुछ गुपत क्रिया है, और उन्होंने मुझे को करवाई, और क्रिया करने के बाद भी मुझे कम से कम, तीन महीन लगा, अपने मानसिक बैलेंस को वापस लाने के लिए, तीन मैने तक मैं वहाँ सिवा में रहा, तो गुरु सिवा में रहने का यही फ़र रहा थी, वो चीजों मैं मुझे जल्दी सफलता मिली, और उनसे जब छुटकारा पाना था, मैं और ज़्यादा जल्दी उसे चुटकारा पा लिया, पेपी मैं जितने भी सुनने वाले हैं सादक, उनको मैं यही राय दूँगा, कि अगर आपको यह सादना सिद्ध करनी है, अपने गुरु के आदेश का पालन करना सीखें, जब दक आपने गुरु के आदेश का पालन करना नहीं सीखेंगे, आपको कोई भी सादना सिद्ध नहीं होगी, चोटे-मोटे अनभव आपको हो जाएंगे, लेकिन सिद्धी तक गुरु ही ले जाएगा, आपको सरपृत्म गुरू के आदिश का पालन करना चाहिए जैसा गुरू ने कहा ठीक वैसा ही करना चाहिए अपनी बुंदी का प्रयोग नहीं करना चाहिए जहां-जहां आप अपनी बुंदी का प्रयोग करेंगे आप बहुत गहरी चोट खाएंगे, बहुत ज़्यादा मात खाएंगे और ऐसे असंखे, जन्मों में आपने पतनी कितनी सारी भूलें करी हैं, कितनी सारी चोटे खाई हैं शक्तियों का खेल बहुत खतरनाक होता है, कभी भी कुछ बहुत सकता है यह मजा की बात नहीं है, यह तंत्र शेतर है, मैं उन सभी साद्कों से जो पेंड़ पिसाचनी में इच्छा रखते हैं, जो जग्यासा रखते हैं आप अगरे चुक हो तो मुझे मेरे नंबर पर मेसेज परके पता सकते हैं उसके जो बूर रहसे हैं, बो पूरे के पूरे तो मैं साज़ा नहीं करूँगा, तो मैं देख्षित साद्कों के पूरे मैं नहीं देता हूँ, देख्षित साद्कों को भी मैं बहुत कटिन परिक्षा से बुजार के ही मैं असली चीज़ बताता हूँ क्योंकि अभी इस योग में वैसे साधक जीवित है नहीं, बहुत कमा नीतियनियम का पलन और मर्यादार आदेश का पलन दरने वाले साधकों की संक्यां बहुत कम हैं, बहुत नगण में हैं बिलकुल तो जिब तक वो परिक्षाओं में तेरग नहीं होता है, उसको साधना देना उसे नहीं होता है, बहुत उसका दुरुपयोग, दूरुपयोग दोसरों के लिए उता ही होता है, वो साधक स्वयम के लिए भी करता है तो ऐसे ही कंड़ पिसाचनी की तीन स्टेजेज मैंने पूरी करी थी, जो यही स्टेज थी मैंने इसमें आपको बताया, एक कंड़ पिसाचनी को मैंने दूसे तरीके से भी करा था, उसके अलगन भौर है, और एक कंड़ पिसाचनी मैंने बहुत अगोर तरीके से करी थी, जिसमें मल-मूतर का प्रोक भी होता है यह सादना जो मैंने करी यह तो फिर भी बहुत शांत थी, साथ्रिक थी इसलिए उसका रूप भी बहुत शांत था जो दोसरी सादना है, और तीसरी सादना है दोसरी सादना ध्यान के माद्यम से साधक को कैसे सिंद्ध करते हैं मैं इसमें आपको बताऊंगा और तीसरी जो बहुत ही ज्यादा अगहुर और कबालिक त्रियाओं के अंतर गदाती है वह कैसे सिंद्ध होती है तो तीसरी वीडियो में बताऊंगा इसरी पार्ट में बताऊंगा यह फर्स पार्ट था बहुत सारी लोगों के मेरे पास मैसे जाते हैं एक सादक को मैं करड़ पिसाजनी करा भी रहा हूँ अभी मैं उन जिग्यास्वों को इकत्रित कर रहा हूँ जो करड़ पिसाजनी सादना करना चाहते हैं उन सादकों की परिच्छा लेने के उपरान थे मैं उनको उस साधना में साधना भी करवाऊंगा वह साधना भी करवाऊंगा अगर वो इच्छु कोंगे और यह साथना मुझे ऐसा लगता है कि जो ब्रामन हैं, जो जोतिशी हैं, जो फलकतन जड़ते हैं, उनको यह ज़्यादा सूट करती है, उनके प्रोफिशन का सूट करती है, तो मैं लोगों से भी निवेदिन करूँगा अगर जोतिश लोग अगर इस साथना को करना मैं इससे संबंदित भी उनको सही मारना देशन दूँगा, यह पथम सेरीज में मैं जो सामान्य तरीके से करणपी साचनी सिद्ध करना चाहते हैं, वो बेसे संपर्क कर सकते हैं, मैं उनको बहुत सामान्य तरीके से कुछ समय के लिए वह साथना बता सकता हूं करणपी स्थीन का अवाहन होता है और वो उसी तरीके से बताती है थोड़ सा धंग अलग होता है लेकिन उसको कैसे मैनेज करना काइसे कंट्रोल करना है जिस सिर्फ गुरू गाद इश्पह होता है और इसमें बहुत बाते होती है कि गुरू का बार-बार निगाह चाहिए होती है, क्योंकि इसमें किरने के चांसेज 100% है, एक परसेंट भी हैसा नहीं कि किरने के चांसेज ना हो, और जो एक परसेंट अगर बच सकता है, तो वो गुरू आदेश से बच सकता है, आप लोग जुड़े रहें, अगर जिग्या इस साथना को करने के लिए मुझे वट्च अप करें मैरे नमबर पर, दूसरी और थर्ड सेकेंड और थर्ड जो पार्ट आएगा, सेकेंड में ध्यान की माध्य हम से करने पिसाचनी के लिए मैं बताऊंगा, और थर्ड में जो बहुत ही अगहर क्लिया है, हम पिसाचनी की उसके बारे हम बताऊंगा, और अगर आप सादक हैं अच्छे, तो आपको तुम्हें एक छोटा सा सूतर बता देता हूं, अगर आपको हलका सानुभव करना हो, रातरी को बारा बजे, जिस बिस्तर पे आप लेटते हैं, परिबार बालों के लिए नहीं बोल रहा हूं, अगर ग्यार अच्छो बार इस मंतर का जाब आप कर लेना, आपको उसी रातरी को यह समझ में आ जाएगा, मैं क्या बता रहा हूं, जो भी अन्भव हो, मुझस साचा कर सकते हैं, और अगर इच्छो खो, तो मेरे शिवर में आके, मेरे साथ साथना भी कर सकते हैं, उस सभी की रॉंकटे खड़े होगे, उसको देखते ही, उसका प्रयोग है मंतर के साथ, जब मैं सादखों को देता हूं, उस मंतर के साथ प्रयोग में बताता हूं, कि आप उस दंड उको पकड़के अगर आप अपने तीन बार उस स्थान पर ठोक दिया तो समझ लेजिए 20-20-50-50-100-100 किलोमेटर दूर तक उसके उचारन से और उस ठोक से पढ़ने वाली चोट उस धर्टी के भीतर ही नहीं उपर के भी शक्तियों को सफाय कर देते है किलो